नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आपके इस चैनल पे। और आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपके पास Dish TV है और Dish TV में आपको पिक्चर लो क्वालिटी मिल रही है या फिर आपको पिक्चर सेटिंग्स कैसे करना है उसकी जानकारी मैं आपको पूरा दूंगा। तो इस वीडियो पे बने रहें और देखते जाएं कि यदि आपके पास Dish TV है तो उसमें आप कैसे पिक्चर सेटिंग्स को कर सकते हैं और कौन कौन सा सेटअप करेंगे जिसके कारण से आपकी जो HD box और नॉर्मल बॉक्स है तो उसमें कैसे आपको picture quality सेटिंग करना है और दोनों HD और नॉर्मल बॉक्स में आपको क्या क्या डिफरेंस मिलता है दोनों में, उसकी जानकारी आपको दूंगा। तो वीडियो पे बने रहें और देखते जाएं कि कैसे आपको Dish TV का नया बॉक्स को या फिर आपका पुराना बॉक्स हो उसको कैसे आपको पिक्चर सेटिंग्स करना है। तो सबसे पहले आपको अपने Dish TV के ये रिमोट देख सकते हैं, ये रिमोट है मेरा Dish TV का। तो टीवी को ऑन कर लेना है। टीवी ऑन करने के बाद आपको अपने रिमोट से ओके प्रेस करना है। ओके प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके टीवी स्क्रीन पे एक नीचे की ओर कुछ इस तरह से ऑप्शन आएंगे। चैनल्स हो गया, एक्टिव सर्विस हो गई, गाइड्स हो गई, माई Dish TV हो गया और इसके बाद आपका हेल्प हो गया। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि इतने ऑप्शन आते हैं। इतने ऑप्शन में आपको जाना है माई Dish TV में आना है। माई Dish TV में जैसे ही आप आएंगे तो माई Dish TV में देख सकते हैं यहाँ पास आपका पहला ऑप्शन मिल जाएगा रिमाइंडर का, इसके बाद मिल जाएगा आपका फेवरेट का, फिर इसके बाद आपको मिल जाएगा चैनल सेटिंग्स, फिर इसके बाद आपको वीडियो एंड डिस्प्ले सेटिंग्स, फिर इसके बाद आपका आएगा longest settings, timer settings, tools हो गया, HTV sets हो गई। तो इसमें आप देख सकते हैं इतने ऑप्शन आपके इसमें मिलेंगे। तो आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले आ जाना है वीडियो एंड डिस्प्ले सेटिंग्स में। वीडियो एंड डिस्प्ले में आप आएंगे तो यहाँ पर से आपको ओके प्रेस करना है। जैसे ही आप रिमोट से ओके प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर से आपका जो ऑडियो एंड डिस्प्ले में है तो सबसे पहले आपका टीवी स्क्रीन फॉर्मेट का ऑप्शन आता है। टीवी स्क्रीन फॉर्मेट में आपका क्या क्या है मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आपको सिर्फ दो ऑप्शन आएंगे। दो ऑप्शन कौन कौन से आ रहे हैं देख सकते हैं। एक आ रहा है आपका 16:9 रेशियो का आ रहा है और एक आपका आ रहा है 4.3 रेशियो का आपका आ रहा है। फिर इसके बाद आपका इतने रेशियो का आ रहा है। फिर इसके बाद आपको जो टीवी आपकी जो होगी जितने इंच की, उस इंच के हिसाब से आप उसको रेडियस में सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरी टीवी 43 इंच की है तो मैं 16:9 रेशियो पे रखूँगा और यहाँ पर से मैं ओके कर दूंगा। फिर इसके बाद रेडियस का ऑप्शन आता है तो रेडियस में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो रेडियस में आपका कितने ऑप्शन आ रहे हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या आ रहे हैं। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं 16:9 वाइड हो गया। फिर इसके बाद 4.3 का ऑप्शन आएगा जो आपका छोटी टीवियों के लिए रहता है। और इसके बाद जूम जो है तो जूम आपका बहुत बड़ा आपका रहेगा। तो देख सकते हैं कि फिर इसके बाद आप देख सकते हैं इसमें जो आपकी टीवी होगी उस हिसाब से आप इसको रख सकते हैं। तो इसको मैं 16:9 रेशियो में रखूँगा और ओके कर दूँगा। फिर इसके बाद आपका टाइम आउट बर्नल हो गया, तो इसमें आपका जो टाइम आउट है जो आपका नीचे शो करता है चैनल्स का, आपका वो वहाँ पर रहेगा। आपको कितने सेकंड में आपको करना है, यहाँ पर से आप ओके प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कितने टाइम्स आ रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर से आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, 10 टाइम्स आ रहा है 10 सेकंड में आपको। तो यहाँ पर से इसको एक कर दूंगा और यहाँ पर से आपका देख सकते हैं। इसके बाद आपका आता है CVBS, तो इसमें आपको कितने ऑप्शन आ रहे हैं, इसमें आप देख सकते हैं सिर्फ 2 ही ऑप्शन आ रहे हैं। इसमें आप 2 ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं और इसमें जिसमें आपको picture quality अच्छी दिखे उसमें आप उसको सेलेक्ट कर लें। तो मैं यहाँ पर से सेव कर दिया और ये आपको HD temperature है, तो इसको मैं कितने में रखना चाहता है ये देख सकते हैं। ये आपका जो बैक का कलर है वो आपको उस हिसाब से रहेगा और उस हिसाब से उसको बना सकते हैं। तो I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गई होगी कैसे आपको एक Dish tv में picture quality और वीडियो क्वालिटी को आपको इम्प्रूव करना है और अच्छी बनाना है, कैसे इस तरह से सेटिंग करके आप बना सकते हैं। HD में आपको बस HD का ऑप्शन मिल जाएगा कि आपको कितने रेशियो में आपको देखना है, बाकी आपका सेटअप यही रहता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगले वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्कार।